Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशंस कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारे जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको 100 क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का।
फ्रेंड्स, ये हमारी वीडियो थी, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud_official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा।
और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।
हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम काफ़ी इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे 3 और 4 September के। ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो एंड तक बने रहिएगा, काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहला क्वेश्चन है, विच ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च्ड मेरा बिल मेरा अधिकार जीएसटी रिवॉर्ड स्कीम। ये जीएसटी रिवॉर्ड स्कीम थी एक, इसके अंडर किसके द्वारा लॉन्च की गई पहले और ये क्यों लॉन्च की गई थी, कैसे रिवॉर्ड मिलेगा, इसके बारे में देखते हैं। तो सीबीआईसी जो कि है central board of indirect taxes and customs, इनके द्वारा ये अभी मेरा बिल मेरा अधिकार स्कीम लॉन्च की गई। ये स्कीम प्रोवाइड करेगी बेसिकली आपको यहाँ पे कंज्यूमर्स को जो है ना, सिटीजन्स को, उनको जीएसटी इनवॉइसेस अपने लेने हैं फ्रॉम द सेलर्स। जब भी वो बिजनेस टू कस्टमर कोई भी परचेज करें गुड्स का, तो वहां पर जीएसटी इनवॉइस उनको ले लेना है, राइट। और उस जीएसटी इनवॉइस को यहाँ पे अपलोड कर देना है जो यहाँ पे पोर्टल प्रोवाइड कराया जाएगा। फिर आपका लकी ड्रॉ निकाला जाएगा एंड लकी ड्रॉ के बेसिस पे यहाँ पर आपको 10,000 से लेके 1 करोड़ रुपए तक का मंथली एंड क्वार्टरली बेसिस पे जो लकी विनर्स होंगे उनको ये अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा। तो याद रखेंगे, मेरा बिल मेरा अधिकार लॉन्च किया गया। ये इनडायरेक्टली बेसिकली हम बोले तो जीएसटी कलेक्शन को बढ़ाने की यहाँ पे बात की जा रही है कि हम कैसे जीएसटी कलेक्शन को बढ़ा सकें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के द्वारा यहाँ ये जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है जो कि एक इनडायरेक्ट टैक्स होता है, इसको बढ़ाया जा सके। तो यहीं पे देखेंगे अगर सीबीआईसी की बात करें तो इनके द्वारा ये स्कीम लॉन्च करी to incentivise the citizens and consumers to ask for GST invoices from their sellers जब भी वो बी टू सी परचेज करें। ये scheme was launched in 3 states, Assam, Gujarat and Haryana. और यहीं पे अगर पूछा जाए किन यूनियन टेरिटरी में इसको लॉन्च किया गया था, Puducherry, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli में इसको लॉन्च किया गया था, करेक्ट। फिर इसके अंडर कैश रिवॉर्ड्स प्रोवाइड किए जाएंगे 10,000 से लेके 1 करोड़ रुपए तक। 10,000 की बात की जाए तो यहाँ पे देखेंगे कि 800 लोगों को हर महीना रैंडमली सेलेक्ट किया जाएगा और 800 लोगों को 10,000 रुपए, 10 लोगों को यहाँ पे 10 लाख रुपए प्रोवाइड किए जाएंगे। एंड इसी के अंडर दो इंडी दो लोगों को क्वार्टरली बेसिस पे 1 करोड़ रुपए ईच प्रोवाइड किए जाएंगे थ्रू लकी ड्रॉ, राइट। और जो ये इनवॉइसेस होंगे मिनिमम परचेज ऑफ 200 रुपीस का होना चाहिए एंड एक साल में कोई भी इंडिविजुअल पोर्टल पे ज्यादा से ज्यादा 25 इनवॉइसेस को यहाँ पे अपलोड कर सकता है। तो ये है आपका मेरा बिल मेरा अधिकार। यहाँ पे आप देख सकते हैं aims to ये जो स्कीम है, this scheme aims to enhance GST processes and revenue collection. This incentive, this initiative offers cash rewards ranging from 10,000 to 1 crore rupees through monthly and quarterly lucky draws. Correct. और जो मिनिमम परचेज वैल्यू होनी चाहिए इनवॉइस की वो 200 रुपए की होनी चाहिए फॉर जो एलिजिबल होंगे। आप 100 रुपए का भी हो सकता है, लेकिन अगर आपको लकी ड्रॉ के लिए एलिजिबल होना कि आप चाहते हैं कि ऐसे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करें तो मिनिमम 200 रुपए का होना चाहिए और एक साल में आप 25 से ज़्यादा इनवॉइस यहाँ पे अपलोड नहीं कर सकते। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है अभी recently who was granted deemed to be university status under de novo category of UGC. Answer को भूल जाओ पहले, सबसे पहले देखो ये डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का स्टेटस का मतलब क्या है, ये दे नोवो का मतलब क्या है। देखो दे नोवो क्या होता है, बेसिकली दे नोवो आपका लॉन्च किया गया था, इसका मतलब है किसी भी इंस्टीट्यूशन में फोकस होना चाहिए on teaching and research, teaching and research of emerging areas, मतलब emerging technology, emerging sector, emerging knowledge sector. जैसे फॉर एग्जांपल आज के एरा की बात करें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चल रहा है, करेक्ट। तो उसके बारे में आपको यूनिवर्सिटीज में आपका एजुकेशन प्रोवाइड करना, कोर्सेज प्रोवाइड करना, सिलेबस प्रोवाइड करना वो होता है, right. Deemed to be university का स्टेटस का मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि अब यूजीसी, आप जैसे आंसर देखते हैं एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को भी ग्रांट किया गया यूजीसी के द्वारा डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का स्टेटस। अब इससे क्या होगा, एनसीईआरटी अपने खुद का कॉलेजेस खोल पाएंगी, यूनिवर्सिटी ओपन करेगी, एंड जो आज की टेक्नोलॉजी है, जो एमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, उसमें स्टडी रिसर्च कराएगी, राइट। फिर यहीं पर अपना ग्रेजुएशन की डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री, डिप्लोमा, राइट, आपका इसी फील्ड में अलग से प्रोवाइड करा सकती हैं अपनी खुद की रिकॉग्निशन से। एंड यहाँ पे ये अपना खुद का सिलेबस, अपना खुद का कोर्स प्रोवाइड करा सकती है बच्चों को, ताकि स्पेसिफिकली जो आज की टेक्नोलॉजीज हैं उस पर बच्चों को एजुकेशन, उनको स्किल्स प्रोवाइड कराया जा सके, राइट। तो अभी NCERT was deemed to be university, इनको ये स्टेटस दिया गया यूजीसी के द्वारा। And with this status NCERT can apply to the UGC to set up new institutions और university that are deemed to be university and will be undertaking study and research in unique and emerging areas that are not offered by any other institutions. Correct? और इसके स्टेटस के हिसाब से they will have the autonomy to have their own graduate, postgraduate, doctoral degrees and design their own syllabus and courses. Right? और ये जो deemed to be university का इनको स्टेटस दिया गया, it is granted under the section 3 of the UGC Act of 1956. And ये दिया कब गया इनको ये स्टेटस? ऑन द 60, अभी फाउंडेशन डे था जो था 63rd फाउंडेशन डे, सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे था एनसीईआरटी का, करेक्ट। और कब था ये? आपका फर्स्ट September को। इस दिन यहां पर ये अनाउंस किया गया दैट इनको डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का स्टेटस ग्रांट किया गया है बाय यूजीसी, करेक्ट। चलिए आप यहां देख सकते हैं इससे होगा क्या, what will NCERT do with the deemed university status. Now they can apply to UGC to set up their new institution as deemed to be university which will undertake study research in unique and emerging areas that are not offered by any existing institution. Next, next है डीजीआर। इन्होंने अभी एक एमओयू साइन किया किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ, to generate employment for ex serviceman. Defence जो पर्सनल होते हैं जब वो रिटायर हो जाते हैं एक टाइम के बाद, कोई कुछ कुछ ऐसे पर्सनल्स होते हैं जो अर्ली रिटायरमेंट ले लेते हैं, करेक्ट। तो उनको यहाँ पर बाद में एम्प्लॉयमेंट तो चाहिए ही, करेक्ट। ऐसा तो है नहीं कि वो मतलब जॉब छोड़ देते हैं डिफेंस की उसके बाद घर बैठ जाते हैं, नहीं, they still re need employment, correct. तो उनको यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराने के लिए डीजीआर, डीजीआर क्या होता है? डायरेक्टरेट जनरल रीसेटलमेंट। ये department of ex serviceman welfare के अंडर आता है, अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। इन्होंने यहाँ पर अभी जेनपैक्ट के साथ टाई अप करा कि जो भी डिफेंस पर्सनल्स होंगे उनको उनकी स्किल सेट के हिसाब से आगे जॉब अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाए in Genpact, correct. Ex serviceman के लिए ये for defence personnel, right, mark करेंगे इसको। Next, which two organisation signed a memorandum of understanding to collaborate in renewable energy and decarbonisation. देखो रिन्यूएबल एनर्जी और डीकार्बनाइजेशन से पहले इंडिया का क्या टारगेट है टू बिकम कार्बन न्यूट्रल 2070। केरला का क्या टारगेट है टू बिकम कार्बन न्यूट्रल 2050। केरला का क्या टारगेट है to shift to 100% renewable energy, वो है 2040। ऐसी अगर मैं बात करूं नेशनल हाइड्रोजन मिशन, ये किस कंट्री का इनिशिएटिव है? इंडिया का। फिर इंडिया की पहली ग्रीन हाइड्रोजन पे रन करने वाली ट्रेन कहां से रन करेगी? वो जींद हरियाणा से रन करेगी, जींद हरियाणा से। फिर इंडिया का एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये भी हरियाणा में है। 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। ये इनिशिएटिव है बिटवीन इंडिया एंड फ्रांस के बीच, राइट। फिर हम देखते हैं इंडिया हैवीली बेट कर रहा है हाइड्रोजन मिशन पर, ग्रीन हाइड्रोजन पर। तो अभी याद रखेंगे रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में बढ़ावा देने के लिए, नॉलेज शेयरिंग करने के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए, टेक्नोलॉजी का यूज़ बढ़ाने के लिए, अपकमिंग टेक्नोलॉजीज को इंप्लीमेंट करके रिन्यूएबल सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एंड डीकार्बनाइजेशन पर्पस के लिए कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी फॉलो करें, हम अपने क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है क्लाइमेट को प्रोटेक्ट करें, राइट। तो किन दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में यहाँ पे एमओयू साइन किया गया था ताकि हम डीकार्बनाइजेशन को बढ़ावा दें एंड रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को बढ़ावा दें, हम नॉन रिन्यूएबल से रिन्यूएबल सेक्टर की तरफ जाएं, तो वो है NTPC and oil India limited. इन दोनों के बीच में यहाँ पे एमओयू साइन किया गया।
एनटीपीसी ये एक महारत्ना सीपीएसयू है under the ministry of power, और ऑयल ये आपका एक महारत्ना सीपीएसयू है under the ministry of petroleum and natural gas. ठीक है, फिर यहीं पे याद रखेंगे एनटीपीसी इनका टारगेट है to achieve 60 gigawatts of renewable energy capacity by 2032। NTPC की ही बात करें तो यहाँ पे जो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर रहेंगे वो हैं गुरदीप सिंह। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में रहेगा एंड 1975 में इसको इस्टेब्लिश करा गया था। एनटीपीसी की बात कर रहे हैं, राइट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करके चलेंगे, काफ़ी अच्छी चीज़ें। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं फिर मूडी। मूडी क्या है? ये आपकी एक ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है। मूडी के द्वारा इंडिया की अभी जीडीपी प्रोजेक्ट करी गई फॉर द ईयर 2023। पहले इनके हिसाब से इंडिया वाज ग्रोइंग एट 5.5%, इन्होंने बोला। 2023 में इंडिया की जो जीडीपी प्रोजेक्ट की गई है वो कितनी है? 5.5, लेकिन अब इसको बढ़ा के कितनी कर दिया गया है? 6.7%, राइट। अभी जो फर्स्ट क्वार्टर था फिस्कल ईयर 24 का, यहाँ पर इंडिया ने 7.8% की ग्रोथ रजिस्टर करी है, जो कि आपके अप्रैल से लेके जून महीने तक था। यहाँ पे एक्सपेक्टेड था कि इंडिया 8% से ग्रो करेगा, लेकिन स्टिल 7.8% भी काफ़ी अच्छा है। हमारा सर्विस सेक्टर, हमारा जो, अ, मैन्युफैक्चरिंग है, उस सब में हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है और उसी की मदद से हम यहाँ पे ये टारगेट अचीव कर पा रहे हैं। देन नेक्स्ट थिंग यहाँ पे याद रखेंगे, जैसे मैंने बताया कि 2023 में इंडिया कितना ग्रो किया, करने की बात की जा रही है 6.7%। 2022 में इंडिया ने कितना ग्रो किया था? 72.2%, जो कि बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन था, करेक्ट। तो ये मूडी की ये ग्रोथ का फोरकास्ट भी आपको याद रख के चलना है। इसी के साथ साथ कुछ और जैसे चीज़ बताऊं, अगर एक डाटा रिलीज किया गया कि अभी जून से लेके अगर अक्टूबर के बीच में जो रेनफॉल है अगर वो कम रहती है, बिलो नॉर्मल रहती है, तो हम देखेंगे जो, जो हमारे फूड के प्राइसेस है ना इंडिया में वो बढ़ जाएंगे। हमें काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगी in the food prices. Even अगर मैं बात करूं ग्लोबल लेवल पे तो ज-, बोला जा रहा है कि आने वाले टाइम में because of real estate and many other factors USA में 2024 में रिसेशन देखने को मिल सकता है। By the end of this year ये रिसेशन स्टार्ट भी हो सकता है, करेक्ट। फिर ब्रिक्स की बात करें, अभी ब्रिक्स में 5 मेंबर्स हैं, 6 मेंबर्स और ज्वाइन हो जाएंगे, 11 मेंबर्स हो जाएंगे और फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 से ये नए 6 मेंबर्स ऐड किए जाएंगे। ब्रिक्स की ही बात कर रहे हैं तो ब्रिक्स से रिलेटेड याद रखेंगे, अभी रिसेंटली ब्रिक्स की एक इनोवेशन फोरम हुआ मॉस्को रशिया में, राइट। क्लाउड सिटी कंसेप्ट यहाँ पे फॉर्म का को टॉपिक था और इस फॉरम के दौरान तेलंगाना की पहली वीमेन चीफ इनोवेशन ऑफिसर शांता, शांता थोटम, राइट, शांता थोटम जी को, जो कि पहली चीफ इनोवेशन ऑफिसर है, पहली वीमेन चीफ इनोवेशन ऑफिसर है तेलंगाना की, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनको यहाँ पे ऑनर किया गया वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से, राइट। और ये पहली ब्रिक्स इनोवेशन फोरम थी जो कि मॉस्को रशिया में हुई थी, correct. The award is given for her contribution to the sustainable development goal 4 through a systematic effort to implement the innovative solutions.
राइट, मार्क करके। फिर ये जो अवार्ड है वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड, ये स्टैब्लिश किया गया था वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन फॉर डेवलपमेंट के द्वारा, जो कि एक एनजीओ है जो कि यूएन की इकोसॉक बॉडी के साथ वर्क करता है, राइट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, ये जो फोर के लिए इनको सम्मानित किया गया इस अवार्ड से, this works on inclusive and equitable quality education. Inclusive education होती है कि irrespective of the background, irrespective of the disability, regular बच्चे और बाकी हर तरीके के बच्चे को साथ में पढ़ के साथ में एजुकेशन प्रोवाइड करानी चाहिए, साथ में उनको सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करानी चाहिए, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, correct. And it is one of the 17 sustainable development goals जिसको इंप्लीमेंट करने की बात की गई है बाय 2030, राइट। एंड वर्ल्ड के 193 मेंबर्स के द्वारा यहाँ पर ये एक्सेप्ट किया गया है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और ये आजकल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी है कि अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा वन नेशन वन इलेक्शन ये कराने की बात की गई और इसी के लिए अभी एक कमेटी सेटअप की गई है जो कि चेयर की जाएगी by former president of India Ramnath Kovind sir, right. तो ये वन नेशन वन इलेक्शन क्या है? अभी हम जानते हैं कि आपके स्टेट इलेक्शंस अलग होते हैं, राइट, आपके जनरल इलेक्शन जो लोकसभा के इलेक्शंस होते हैं वो अलग होते हैं। तो इससे क्या होता है, एक तो टाइम काफ़ी ज़्यादा डिवाइड हो जाता है, दूसरा जो इलेक्शंस की कॉस्ट होती है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है for election commission of India also, और जो पार्टीज़ हैं उनके मेंबर्स हैं वो भी फिर हम जानते हैं कि काफ़ी खर्चा करते हैं इंडिया में। नेक्स्ट थिंग हम देखेंगे इसी के साथ साथ जो आर्म्ड पर्सनल्स होते हैं ना, सिक्योरिटी फोर्सेज होती हैं जो हमारी, तो उनको भी ड्यूटी पे लगा रहना पड़ता है, उनको भी प्रॉपर चेक रखना पड़ता है बार बार जब जब इलेक्शंस होते हैं। फिर इसी के साथ साथ जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, कई बार जैसे अगर फॉर एग्जांपल लेके चले स्कूल टीचर्स का, तो स्कूल टीचर्स की भी यहाँ पे इलेक्शंस में ड्यूटी लगती है, तो वो भी ऑक्यूपाइड रहते हैं मल्टीपल टाइम्स। तो ये सारी चीज़ें ना हो, इनको अवॉइड करने के लिए वन नेशन वन इलेक्शन यहाँ पे सेटअप किया गया। इसके लिए कमेटी सेटअप की गई कि आपके जो लोकसभा के इलेक्शंस हैं और जो स्टेट असेंबली के इलेक्शंस होंगे ना, उनको एक साथ ही कंडक्ट करा देते हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा कि जो भी जैसे मेंबर्स हैं, जो कैंडिडेट्स होंगे, उनका फोकस एक ही टाइम इलेक्शन पर रहेगा, बाकी टाइम वो अपना अलग से देश के प्रगति में काम कर सकते हैं। लेकिन अभी क्या होता है कि दो दो तीन तीन बार, दो बार इलेक्शंस हो रहे हैं तो अलग अलग ध्यान रहता है, तो वो एक ही जगह हो जाएगा। कॉस्ट कटिंग हो जाएगी कि एक ही टाइम इलेक्शन हो रहा है तो जो कॉस्ट है वो बच जाएगी। दूसरा, जहाँ पे ये आर्म फोर्सेज और जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स यहाँ पे एंडल्ज रहते हैं वो टाइम भी यहाँ पे आपका बच जाएगा। चैलेंजेस क्या आएंगे यहाँ पर, जो मल्टीपल पार्टीज हैं उनको एक साथ लाना यहाँ पे एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा, ठीक है, उनके साथ में आगे बढ़ना बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। फिर जो स्टेट इलेक्शंस होते हैं और फिर जो लोकसभा के इलेक्शंस होते हैं, दोनों के जो एजेंडे होते हैं, दोनों जिन दोनों के जो इश्यूज होते हैं जिन पे वोटिंग होती है, वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट रहते हैं, तो वहाँ पे भी हमें क्लैश देखने को मिलेगा, करेक्ट। तो इंपॉर्टेंट चीज़ अभी के लिए याद रखेंगे, वन नेशन वन इलेक्शन के लिए एक कमेटी सेटअप की गई under former president Ramnath Kovind, right, mark करके चलेंगे। इसके लिए five day long special session बुलाया गया है पार्लियामेंट में 18 से 22 सितंबर के बीच।
करेक्ट। और यहाँ पे जो एजेंडा है वो अनक्लोज एजेंडा रहेगा, राइट, अनडिस्क्लोज। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं Indian origin Tharman Shanmugaratnam, right, Tharman Shanmugaratnam, ये Indian origin Singapore born economist हैं थर्मन जी। ये 66 इयर्स ऑफ एज, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, एंड ये नाइन्थ प्रेसिडेंट बन गए हैं सिंगापुर के। Important, ninth president of Singapore कौन है? थर्मन जी, करेक्ट। ये किनको रिप्लेस करेंगे? ये रिप्लेस करेंगे सिंगापुर की पहली फीमेल प्रेसिडेंट जो इलेक्ट की गई थी without a contest in 2017, Halimah Yacob, right. ये इनको रिप्लेस करेंगे to be the ninth president of Singapore. चलिए नेक्स्ट पे आते हैं फिर। नेक्स्ट है सीसीआई ने अभी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने अप्रूव किया phase one merger of Vistara own Tata SIA Airlines Limited into Air India Limited. While Air India emerging as the surviving identity, AIL requested for the merger in April 2023. Correct. तो सिंगापुर एयरलाइंस लिमिटेड ये होल्ड करेंगे 25.1% share holding in Air India with an investment of 2059 crore rupees in this entity. Correct. And TSL is a joint venture between TSPL and SIA, with TSPL and SIA holding 51% and 49% respectively. चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट, ये भी मार्क करके चलेंगे। अभी रिसेंटली आईएनएस महेंद्रगिरी जो कि seventh Nilgiri class stealth frigate है, इसको लॉन्च किया गया at Mazagon Dock Ship Builders Limited facility, कहां पर? इन मुंबई महाराष्ट्र। देखो हम ये प्रोजेक्ट 17 ए कई बार देख चुके हैं, राइट, इसके अंडर ये डेवलप किया गया है। तो प्रोजेक्ट 17 ए को ही देखते हैं। प्रोजेक्ट 17 ए मतलब अल्फा, ये कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के द्वारा सैंक्शन किया गया था 2015 में। 45,000 करोड़ यहाँ पे अलोकेट किए गए थे सात, सात शिप्स बनाने के लिए। उसमें से 3 शिप्स बनाए जाएंगे जीआरएसई के द्वारा और 4 शिप्स बनाए जाएंगे एमडीएल के द्वारा। अगर एमडीएल की बात करें, INS Nilgiri, INS Udayagiri, INS Taragiri and INS Mahendragiri, और यहीं पे हमने देखा कि आईएनएस महेंद्रगिरी को अभी यहाँ पे लॉन्च किया गया है, करेक्ट। और जीआरएसई बनाएगी IMS, INS Himgiri, INS Dunagiri and INS Vidyagiri को, करेक्ट। और इसी के रिलेटेड फिर ये महेंद्रगिरी प्रोजेक्ट 17 ए का पार्ट रहेगा, राइट। इस शिप को लॉन्च किया गया डॉक्टर सुदेश धनखड़ जो कि वाइफ है vice president of India Jagdeep Dhankhar ji, उनके द्वारा, करेक्ट। तो आईएनएस महेंद्रगिरी अभी एमडीएल फैसिलिटी पे लॉन्च किया गया मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं फिर प्रोजेक्ट आदित्य एल वन पर। देखो अभी रिसेंटली हम जानते हैं चंद्रयान 3 लॉन्च किया गया था इंडिया के द्वारा, राइट। एंड इसी में आपको याद रखना है अभी चंद्रयान 3 की सक्सेस के बाद प्रोजेक्ट आदित्य एल वन लॉन्च किया गया। ये इंडिया के द्वारा ही लॉन्च किया गया है, इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है एंड इसको लॉन्च किया गया टू स्टडी सन। सन के सरफेस को सब समझने के लिए, उसके ऊपर स्टडी करने के लिए, जो कोरोना है सन की आउटर लेयर, उसको स्टडी करने के लिए ये आदित्य एल वन मिशन को लॉन्च किया गया। एल वन मतलब है लैग्रेंज वन पॉइंट, ये एक वो पॉइंट है स्पेस में, यूनिवर्स में, जहां पर ये आपका स्पेसक्राफ्ट इस सैटेलाइट को लॉन्च करके वहाँ पे प्लेस किया जाएगा ताकि सन की बेसिकली काफ़ी सारी रीडिंग्स ये ले सके। फिर इसी के साथ याद रखेंगे सेकेंड September को इसको लॉन्च किया गया, right. P S L V C fifty seven rocket की मदद से इसको लॉन्च किया गया। सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से इसको लॉन्च किया गया, राइट। एंड यहाँ पे जो मिशन डायरेक्टर हैं वो भी आप याद रखिएगा, कौन रहेंगी mission director project Aditya L one की? Nigar Shaji. She is an ISRO women scientist from Tamil Nadu itself, correct. चलिए, तो ये इंडिया का मिशन है, याद रखेंगे। मूविंग ऑन, फिर आ जाते हैं स्पोर्ट्स के ऊपर। जूरिच डायमंड लीग 2023 हुई and world champion Neeraj Chopra ने यहाँ पे सेकंड पोजीशन है इनकी in men's javelin throw event. फिर यहीं पे याद रखेंगे इनका जो थ्रो था 85.71 मीटर का था एंड जाकूब व्लादेच इनका 85.86 मीटर का थ्रो था, करेक्ट। और इन्होंने गोल्ड मेडल यहाँ पे जीत लिया। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं ऑबिटरी के ऊपर। फॉर्मर नीदरलैंड गोलकीपर जैन जॉगब्लैड ये रनर अप थे in two FIFA world cup और इनका भी रिसेंटली निधन हो गया है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं वर्ल्ड कोकोनट डे। 2 September को हम ऑब्जर्व करते हैं world coconut day and it is basically to promote जो कोकोनट की इंपॉर्टेंस है, जो उसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं, राइट, जो मिनरल्स होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं। इवन आप देखते हैं कि जब भी आप हॉस्पिटलाइज होते हैं तो आप सबसे पहली चीज़ कोकोनट ड्रिंक करना पसंद करते हैं, right. And this day also aims to raise awareness about the uses and benefits of coconut cultivation and consumption. फिर यहीं पे थीम है इंपॉर्टेंट, याद रखेंगे, sustaining coconut sector for the present and the future generation. Next आ जाता है फिर अभी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा ऑब्जर्व किया जाएगा लिटरेसी वीक। लिटरेसी वीक कब से कब तक? 1 से लेके 8 September तक। 1 से लेके 8 September तक हम ऑब्जर्व करेंगे लिटरेसी वीक को। और 8 September को ही याद रखेंगे हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे भी ऑब्जर्व करते हैं 8 September को, करेक्ट, मार्क करके चलेंगे ये। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं फिर। नेक्स्ट है स्टेट न्यूज। अभी यूनियन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया इनके द्वारा अभी उत्केला एयरपोर्ट को लॉन्च किया गया। ये उत्केला एयरपोर्ट कहाँ पे रहेगा? उड़ीसा में इसको इनॉग्रेट किया गया है, राइट। एंड यहीं पर इसी के साथ साथ एक डायरेक्ट फ्लाइट भी इनॉग्रेट की गई बिटवीन उत्केला एंड भुवनेश्वर। इस एयरपोर्ट को आरसीएस उड़ान स्कीम के अंडर लॉन्च किया गया, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम। उड़ान, उड़ान है उड़े देश का आम नागरिक, करेक्ट। एंड इस एयरपोर्ट को बनाने में 31.07 करोड़ रुपीस अलोकेट किए गए थे। इसी के अलावा याद रखेंगे ये उड़े देश का आम नागरिक जो स्कीम है अक्टूबर 2016 में लॉन्च की गई थी। इस स्कीम का एम बेसिकली क्या है कि हर नागरिक देश का उनको इजी चीप फ्लाइट्स मिल सके ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल कर पाए फ्लाइट्स में। अपार्ट फ्रॉम दिस, जो पहली फ्लाइट थी जो फ्लैग ऑफ की गई थी बिटवीन शिमला टू दिल्ली, इस स्कीम के अंडर उदय देश के आम नागरिक के under by prime minister Narendra Modi इसको फ्लैग ऑफ किया गया, राइट। तो दोस्तों ये है हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। सीबीआईसी ने लॉन्च किया मेरा बिल मेरा अधिकार जीएसटी रिवॉर्ड स्कीम। एनसीईआरटी ने एनसीईआरटी को ग्रांट किया गया deemed to be university status by UGC. DGR ने साइन किया एक MOU with Genpact to generate employment for ex serviceman. NTPC and OIL इन्होंने एक एमओयू साइन किया to collaborate in renewable energy and decarbonisation. Moody raises India's GDP forecast to 6.7% for 2023. Telangana CIO honored with World Innovation Award. Central government forms a committee on One Nation One Election under the former President Ramnath Kovind. Indian origin Tharman जी इनको इलेक्ट किया गया ninth president of Singapore. CCI ने अप्रूव किया merger of TSAL into Air India. INS Mahendragiri ये seventh Nilgiri class stealth frigate है under project 17 A launched at MDL. ISRO ने सक्सेसफुली लॉन्च किया आदित्य एल वन जो कि इंडिया का पहला मिशन है to the sun. Zurich Diamond League यहाँ पे वर्ल्ड चैंपियन नीरज चोपड़ा इन्होंने second position I in this javelin throw event. फिर फॉर्मर नीदरलैंड गोलकीपर जैन जंगब्लेड इनका निधन हो गया। वर्ल्ड कोकोनट डे 2 सितंबर को। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने ऑर्गेनाइज कराया वो लिटरेसी वीक 1 से 8 सितंबर के बीच, और 8 सितंबर को हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे ऑब्जर्व करते हैं। यूनियन मिनिस्टर सिंधिया ज्योतिरादित्य सिंधिया इन्होंने उत्केला एयरपोर्ट को इनॉग्रेट किया बिटवीन ओडिशा और भुवनेश्वर एंड उत्केला के बीच में एक फ्लाइट डायरेक्ट फ्लाइट भी लॉन्च की गई। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं रिवीजन पार्ट पर। चलिए
सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिया के पहले indigenously developed Kakrapar atomic power project की, के ए पी पी। ये आपका थर्ड यूनिट रहेगा। पूछा जा रहा है कि इसने अभी अपना कमर्शियल ऑपरेशन स्टार्ट किया है, तो किस स्टेट में इसने अपना कमर्शियल ऑपरेशन स्टार्ट किया है, ये कहाँ पर लोकेटेड है, तो ये आपका किधर रहेगा, गुजरात में, करेक्ट। इंडिया का पहला indigenously developed Kakrapar atomic power project began its commercial operation किधर, इन गुजरात। सिमिलर टाइप का थर्ड एंड फोर्थ यूनिट रहेगा। इसकी जो पावर, जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा ये 700 मेगावाट एनर्जी को जनरेट करेगा। एंड इसी के साथ साथ याद रखना है, इससे पहले दो ऑलरेडी ऑपरेशनल हो चुके हैं, ये आपका थर्ड यूनिट है एंड फोर्थ सिमिलर काइंड का वो भी जल्द ही ऑपरेशनल हो जाएगा। पहले ये 90% पावर पे रन कर रहा था, अब ये 100% कैपेसिटी पे रन कर रहा है, करेक्ट। एंड ये 700 megawatt electric pressurised heavy water reactor रहेगा, ठीक है। और कहां पर है, गुजरात में। फिर इसको डिजाइन, इसकी कंस्ट्रक्शन किसके द्वारा की गई है,
NPCIL के द्वारा। ये क्या है? Nuclear power corporation of India limited, जहां पे चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं भुवन चंद्रा पाठक जी, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में एंड 1987 में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ। नेक्स्ट आ जाते हैं Amazon along with which organisation sign a memorandum of understanding for MSME exporters. जो एमएसएमईज होते हैं, राइट, जो एमएसएमई एक्सपोर्टर्स हैं उनको हेल्प करने के लिए, उनको प्रॉपर लॉजिस्टिक्स के बारे में बताने के लिए, क्रॉस बॉर्डर लॉजिस्टिक्स के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए, उनको सिंप्लीफाई करने के लिए, करेक्ट, उनकी आगे जिस चीज़ में उनको ज़रूरत हो वहाँ पे हेल्प भी प्रोवाइड कराने के लिए एक एमओयू साइन किया था किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ? तो अमेजॉन ने इंडिया पोस्ट के साथ यहाँ पे ये एमओयू साइन किया ताकि जो एमएसएमई एक्सपोर्टर्स है ना उनके लिए क्रॉस बॉर्डर लॉजिस्टिक्स को सिंप्लीफाई किया जा सके। फिर ये जो एमओयू साइन किया गया था ये साइन किया था during the fourth Amazon Sambhav summit. ये अमेजॉन संभव समिट ये हुई किधर थी? ये आपकी न्यू दिल्ली में हुई थी। हुई कब थी? 31 अगस्त को हुई थी। एंड याद रखेंगे इसी इवेंट के दौरान, फोर्थ अमेजॉन संभव समिट के दौरान ही अमेजॉन सहा डॉट ए आई ये भी आपका लॉन्च किया गया। ये एक generative artificial intelligence based personal digital assistance रहेगा जो कि आपकी शॉपिंग के टाइम पे यहाँ पे हेल्प करने वाला है at this e commerce platform. तो याद रखेंगे अमेजॉन ने किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ एमओयू साइन किया फॉर फॉर प्रोवाइडिंग और simplifying the cross border logistics for MSME exporters, वो है इंडिया पोस्ट। ये एमओयू साइन किया during the fourth Amazon Sambhav summit जो कि न्यू दिल्ली में हुई 31 अगस्त को, और यहीं पे अमेजॉन सह एआई जो कि एक जनरेटिव एआई है जो कि एक पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट रहेगा उसको रिलीज किया। नेक्स्ट पे आते हैं, which country will host the first ever edition of global AI 2023। तो याद रखेंगे इंडिया के द्वारा ये होस्ट किया जाएगा फर्स्ट एवर एडिशन या फिर inaugural edition of global India AI, correct. Mark करके चलेंगे कब होगा, अक्टूबर के महीने में इसको कराया जाएगा। टेंटेटिवली फोर्टीन फिफ्टीन इसकी ये डेट रहेगी, fourteen fifteen October, correct. And यहीं पे याद रखेंगे किस मिनिस्ट्री के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज कराया जाएगा, एम ई I T Y के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। एंड राजीव चंद्रशेखर जो कि यहाँ के मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं of ministry of skill development and entrepreneurship and M E I T Y, they are chairing the conference steering committee है। फिर ये जो कॉन्फ्रेंस है ये शोकेस करेगा इंडिया के वाइब्रेंट एआई इकोसिस्टम को, जो कॉम्प्राइज करते हैं जैसे AI Bhashini, India data sets programme and various other features, correct. तो याद रखेंगे इंडिया का पहला first ever global India AI कहाँ पर लॉन्च किया गया? इंडिया में। कब लॉन्च किया गया? अक्टूबर में होगा ये first ever global AI India 2023, 14-15 इसकी टेंटेटिव डेट है, याद रखेंगे 14 15 अक्टूबर। एंड MEITY के द्वारा इसको रिसेंटली ऑर्गेनाइज कराया गया है। Next, Indian army will be participating in an exercise dash that will be held in Egypt. तो एक्सरसाइज ब्राइट स्टार आपकी एक्सरसाइज का नाम रहेगा जिसमें अभी इंडियन आर्मी पार्टिसिपेट करने वाली है। ये एक्सरसाइज आपकी 31 अगस्त से लेके 14 सितंबर तक रहेगी, मतलब ये अभी एक्सरसाइज कैरी आउट की जा रही है। लोकेशन क्या रहेगा इस एक्सरसाइज का? इजिप्ट में इस एक्सरसाइज को कैरी आउट कराया जाएगा। करेक्ट। एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 ये एक multinational tri service joint military exercise रहेगी। नेक्स्ट आ जाता है when do we observe national nutrition week. तो 1 से लेकर 7 सितंबर के बीच में हमने ऑब्जर्व किया नेशनल न्यूट्रिशन वीक। रीज़न क्या है कि लोगों के बीच में जो रोल है न्यूट्रिशन का and health in human life, उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट कराना एंड हमें हेल्दी खाना खाना चाहिए, अपनी एक हेल्दी ईटिंग हैबिट्स होनी चाहिए, उसको भी प्रमोट करने की यहाँ पे बात की गई अंडर नेशनल न्यूट्रिशन वीक, जो कि 1 से 7 सितंबर के बीच में ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक है, फिर ministry of women child and development ये सेलिब्रेट कर रही थी छठा राष्ट्रीय पोषण माह थ्रू आउट सितंबर 2023 और इसकी जो थीम थी यहाँ पर वो क्या थी? सुपोषित भारत, साक्षर भारत, साक्षर भारत, जो कि है nutrition rich India, educated India, empowered India. ठीक है, और जो पहला नेशनल न्यूट्रिशन वीक कब ऑब्जर्व किया गया था? 1982 में, 1 से 7 सितंबर के बीच में 1980।
नेक्स्ट है फिर होमवर्क सेक्शन। पहला, Kishore Jena was seen in the news is associated with which sports? Second, Pragyan rover of Chandrayaan 3 mission confirmed the presence of which element on the moon's surface? And तीसरा, which state raised the OBC quota to 27% in local bodies? तो ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे फ्रेंड। मुझे मैक्सिमम टू मैक्सिमम पार्टिसिपेशन चाहिए। हर बच्चा जो भी वीडियो देख रहा है, मैं चाहता हूँ वो नीचे इन होमवर्क क्वेश्चंस को कमेंट करके आंसर बताएं। इसी के साथ साथ अगर सेशन पसंद आ रहा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड कमेंट करके अपने व्यूज़ ज़रूर बताना। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आपके लिए डेली बेसिस पे और बेटर कॉन्टेंट ला सकूँ। So that's all for the day. Thank you and have a nice day.
That's all for the day, friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel, you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this, friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official. In the end, friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support@affairscloud.com. And I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.